नमस्कार प्रणाम आपका छोड़ भाई चंदन कुमार और आज मैं दिखाने के लिए आया हूँ मूंग का खेती कैसे होता है मूंग का पोधा थोड़ा से दिखा दूँ देखे यहाँ पे थोड़ा सा जुम करके दिखा रहा हूँ देखे ये है मुंग का पोधा जो कि कुछ दिन के बाद यानि एक मैने के बाद इसमें मुंग आना श्टार्ट हो जागा और तोड़ाई और चलिए इधर भी दिखा दूँ और हम लोग का यही सब खेत है और मैं इसलिए दिखा रहा हूँ कि जिधर मुंग का खेती नहीं होता है तो लोग सोचता है कि कैसे मुंग का खेती होता है जैसे हम लोग के तरफ अंगूर का खेती नहीं होता है तो हम लोग को लगता है कि अंगूर कैसे होता है उसी परकार हम थोड़ा सोचें कि चलो मुंग का खेती दिखा दें और जहां नहीं होता है तो वहां भी लोगों को इसी तरह लगता है कि मुंग का खेती कैसे होता है इसलिए मैं सोचें थोड़ा सा दिखा दूँ और यही सब है देखें इसमें अभी छोटा छोटा पोधा है और लगवए एक महना के बाद इसमें मूंगाना स्टार्ट हो जागा और सब लोग इसको तोड़ेंगे. तोड़ने के बाद यसको धूप में देने के बाद फिर 명 मूंगन कलता है. और उसी परकाश जहां भी जिसे अंगूर का खेती होता है या तो अनार का खेती होता है हर जगा होता है उनको भी यह लगता होगा कि मुंग का खेती कैसे होता है तो मैं सोचा थोड़ा सा इस ब्लोक में बता दूं और फिर अगला ब्लोक में मिलेंगे नवस्कार पड़ाम